Thank locomotion and movement में जो याद करने वाला पॉइंट है उसको मैंने लिखे हुए हैं। तो मसल्स जो होते हैं वहाँ मेसोडर्मल ओरिजिन होते हैं, ये वाला पॉइंट ध्यान में रख ले। जैसे ये मसल्स है तो ये सब जो हो गया, ये वाला पार्ट जो छोटा छोटा दिखाई दे रहा है इसको जूम करके देखा गया है। तो ये मसल्स बंडल होते हैं और ये पूरा लगाकर जैसे ये वाला हो गया, ये हो गया, ये हो गया, तो इस तरीके से जो है इसको फैसिकल मसल, फैसिकल कहते हैं या इसी को मसल्स बंडल कहते हैं। इसमें बहुत सारा होते हैं और इसका एक पार्ट के देख लेंगे, एक पार्ट जो होगा वह सार्कोलेमा होता है वहीं पे, और इसमें कैपिलरीज भी होते हैं। तो ये वाला आपको मालूम होना चाहिए, muscles bundle, sarcolemma, blood capillaries. और ये भी ध्यान में रख लीजिए, जैसे ये वाला जो होते हैं ये जेट लाइन होता है, इस वाला लाइन को जेट लाइन कहते हैं। और दो मतलब जेट लाइन के जो बीच वाला पूरा स्पेस होता है, थोड़ा सा इधर और थोड़ा सा ये खाली स्पेस होता है, उसको आई बैंड कहते हैं। आई बैंड आप ध्यान में रख लीजिए किसको आई बैंड कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये इस वाला, जैसे यहाँ पे जो बंडल है, इस बंडल से लेकर इस बंडल के जो बीच होता है, यहाँ से यहाँ तक के बैंड को ए बैंड कहते हैं। और इस वाला मतलब दो ये बंडल्स के बीच वाला जो स्पेस होता है वह एच जोन कहलाता है। तो ये एक सार्कोमेयर में इतना सारा स्ट्रक्चर होता है। जेड लाइन को ध्यान में रख लीजिए, जो कि दो बंडल्स को ये दूरी करता है। और आई बैंड जो होते हैं जेट लाइन के दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस होता है, जित, जितना डिस्टेंस होता है तो उसको आई बैंड कहते हैं। एच जोन होता है। दो ये जो है वह मायोसिन है, तो मायोसिन दो मायोसिन के बीच के डिस्टेंस को एच जोन कहते हैं, ए बैंड कहते हैं। मायोसिन को ऊपर मिलाकर जो लाइन होते तो ये ध्यान में रख लीजिए। जैसे इन स्केलेटल मसल्स देख लेते हैं, striped appearance under microscope hence striated muscles कहलाता है ये। तो स्ट्रिप्ड मतलब होता है स्केलेटल मसल्स या स्ट्रिप्ड होता है। Striped appearance under microscopic hence called striated muscles कहलाता है। Fascicle held together by common collagenous connective tissue layer called fascia. तो जैसे यहाँ पे बहुत सारा मसल्स बंडल होते हैं तो ये सब कनेक्ट होता है, उसको ये इस फेसिया कहते हैं। Each muscles fibre is lined by plasma membrane sarcolemma. तो हर मसल्स फाइबर जो होते हैं लाइंड होते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन से, जिसका नाम है सार्कोलेमा। सार्कोलेमा पे मायोफिलामेंट होते हैं, तो मायोफिलामेंट सार्कोलेमा में होता है और यही पैरेलली अरेंज होता है। जैसे यहाँ पे मायोफिलामेंट ये सब ये ये देख सकते हैं पैरेलली किस तरीके से अरेंजमेंट है।
तो सार्कोलेमा में myofilament parallelly arranged, myofibrils has alternate dark and light band. तो जैसे यहाँ पे देख रहे हैं ये लाइट बैंड है, लाइट बैंड है, लाइट बैंड है, तो इस तरीके से लाइट डार्क लाइट डार्क इस तरह के बैंड होते हैं। तो myofibril has alternate dark and light band इसमें होते हैं। In it distribution pattern of two protein actin myosin. तो इस तरीके से जो अल्टरनेट होते हैं वहाँ पे दो प्रोटीन का पैटर्न होते हैं, एक्टिन एंड मायोसिन। जो लाइट बैंड होते हैं, लाइट बैंड को आई बैंड कहते हैं। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं इस वाला को, या जहाँ पे बस एक बीच में जेट लाइन होते हैं, आई बैंड के बीच में जेट लाइन, तो वही होता है। नहीं तो उसके बाद जो आई बैंड होता है वह लाइट बैंड होता है, मतलब यह इसमें कुछ गाढ़ा नहीं दिखाई देता। लाइट बैंड हो गया एक्टिन, एक्टिन का ये होते हैं जिसको आई बैंड कहते हैं, और आई मतलब हो गया आइसोट्रोपिक। डार्क जो होते हैं जैसे ये सब डार्क बैंड में आता है, तो ये डार्क बैंड के अंतर्गत आता है इस तरीके से, तो इसको ए बैंड कहते हैं। जैसे यहाँ से यहाँ तक ये डार्क बैंड हो गया है, जिसको मायोसिन कहते हैं, जिसको ए बैंड भी कहते हैं, और इसको एन आइसोट्रॉपिक बैंड कहते हैं। तो in the centre of each I band, तो देख सकते हैं सेंटर इन the बहुत सारा ऐसा I band होता है, तो इसके बीच में जस्ट देखेंगे तो इलास्टिक फाइबर जो होते हैं वह Z line called bisect it, I band को बाइसेक्ट करता है। तो in the centre of each I band is an elastic fibre Z line होते हैं called which bisect it. Thin filament are firmly attached to, जो थिन फिलामेंट होते हैं, thin filament are firmly attached to Z line the thick filament. जो थिन फिलामेंट होते हैं वह जेड लाइन से अटैच होता है। The thick filament in the A band, the thick filaments in the A band are also held together. The thick the thick filaments in the A band are also held together. जो थिक फिलामेंट होते हैं, the the thick filaments in the A band are also held together in the middle of this band. The thick filaments in the A band, जो थिक फिलामेंट होते हैं ए बैंड के बीच में, are also held together in the middle of this band by a thin fibrous membrane called M line कहते हैं। तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है, जो तो the thick filaments in the A band are also held together in the middle of this band by a thin fibrous membrane, इसी को एम लाइन कहते हैं। Band by a thin fibrous membrane called M line. जो थिक फिलामेंट होते हैं ए बैंड के बीच में are also held together in the middle of this band by a thin fibrous membrane called M line कहते हैं। Z line functional unit of contraction, Z line जो होते हैं वह functional unit of contraction called sarcomere कहते हैं जेड लाइन को। In rest the edge of thin filament on either side of thick filaments, जब रेस्ट होता है तो edge of thin filament, thin filament के दोनों साइड, जैसे यहाँ पे थिन फिलामेंट है तो ये दोनों side of thick filaments partially overlap the free ends, वह धीरे धीरे पार्शियली ओवरलैप करता है थिन फिलामेंट। जैसे यहाँ पे ये ऊपर चला जाता है पार्शियली ओवरलैप द, तो in rest the edge of thin filament on either side of thick filament, the edge of thin filament on either side of thick filaments partially overlap the free ends. तो थिन फिलामेंट ओवरलैप करता है लीविंग और partially overlap the free ends of thick filament, leaving the central part of thick filament. Central part of thick filaments के यह छोड़ता है। No overlap by thin filament is called H zone. तो जो मतलब जोन ओवरलैप नहीं करता है उसको एच जोन के नाम से जानते हैं। ये डायग्राम भी ध्यान में रख लीजिए कहाँ पे कौन सा डायग्राम है। जैसे ये जो देख रहे हैं छोटा छोटा, ये ट्रोपोनिन हो गया, ट्रोपोमायोसिन हो गया, बड़ा बड़ा पार्ट्स। और यहाँ पे जो देख रहे हैं इस तरीके से है, यह एफ एक्टिन फिलामेंट है। और यहाँ पे एटीपी बाइंडिंग साइट होता है। और ये जो मेन हेड साइड देखते हैं यह एक्टिन बाइंडिंग साइट है। मायोसिन जो होते हैं, मायोसिन मोनोमर जिसको मेरोमायोसिन कहते हैं, इन रेस्ट रेस्टिंग में देख रहे हैं ट्रोपोनिन जो होते हैं mask the actin binding site. Troponin जो होते हैं वह एक्टिन बाइंडिंग साइट के आता है, actin binding site for myosin on the actin filament. Myosin polymerised protein होकर मेरोमायोसिन एक बनता है। The former being called the heavy meromyosin, the former being called the heavy meromyosin जिसको H M M and later L M M कहते हैं। जो मुझे लगा है याद करने वाला पॉइंट उसको मैंने लिख दिया है। अब नेक्स्ट चैप्टर को देखते हैं, केमिकल कोऑर्डिनेशन एंड।